आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
क्वेश्चन में बोल रखा है कि अगर सॉल्यूशन है हमारा इस इक्वेशन का, ठीक है, ये DIFFERENTIAL EQUATION है x square into d two y upon d x square minus nine x into d y by d x plus twenty one y is equal to zero, ठीक है, तो इसका सॉल्यूशन किस फॉर्म में है हमारा, y equal to c one into x to the power m plus c two into the x to the power n के फॉर्म में, ठीक है, जहाँ पे सी वन सी टू हमारे कोई कांस्टेंट है आर्बिट्ररी, ठीक है, और एम एन हमारा क्या बिलोंग करता है एक इंटीजर से। तो बोला है कि वैल्यू ऑफ एम और एन बताओ क्या होगा, ठीक है। तो अब देखो अगर ये मेरा सॉल्यूशन है, ठीक है, ये सॉल्यूशन है, इसका, इसका सॉल्यूशन है, तो ये इसको सेटिस्फाई भी करेगा। तो सबसे पहले y इक्वल टू क्या दे रखा है, c one into x to the power m plus c two into x to the power n। अब इसको सेटिस्फाई करेगा ये, तो हमें यहाँ पे चाहिए क्या, डबल डेरिवेटिव और सिंगल डेरिवेटिव। तो सबसे पहले करते क्या है, एक बार इसको डिफ्रेंशिएट बोथ साइड कर देते हैं, तो क्या मिलेगा हमें, सिंगल डेरिवेटिव यानी कि d y by d x is equal to, यहाँ पे सी वन तो कांस्टेंट है। अब देखो अगर मेरा ऐसा कुछ फॉर्म हो, अगर मेरे को x के पावर n का डिफ्रेंशिएशन करना हो तो कैसे करते हैं, इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, n into x to the power n minus one, ठीक। Similarly x to the power m का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे m into x to the power m minus one, ठीक है, और यहाँ पे अपन देखें तो ये हमारा सी टू है और x to the power n का differentiation n into x to the power n minus one, ठीक है, तो ये हमारा d y by d x मिल गया। ओके, अब देखो अगर मैं फिर से इसको डिफ्रेंशिएट बोथ साइड कर दूँ तो हमें डबल डेरिवेटिव मिल जाएगा, यानी कि d two y upon d x square, वो हमारा क्या हो जाएगा, देखो सी वन और एम तो हमारा कांस्टेंट है, अब इसका फिर से डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, एम माइनस वन, ठीक है, और x to the power m minus one और माइनस वन यानी कि m minus two plus c two और एन तो हमारा कांस्टेंट है, इसका differentiation x to the power n minus one का एन माइनस वन और यहाँ पे x to the power n minus two, ठीक है, तो ये डबल डेरिवेटिव मिला, ठीक है, यानी d two y upon d x square और d y by d x हमारा ये मिल गया, ठीक है। अब देखो जो DIFFERENTIAL EQUATION है उसको लिखो, तो ये हमारा DIFFERENTIAL EQUATION है, इसमें एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई है, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर से हमारा ये वाला टर्म मल्टीप्लाई है, तो इसको अपन क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर से, इसको एक्स स्क्वायर से क्या करने वाले हैं, मल्टीप्लाई, ठीक है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो बोथ साइड, तो हमें क्या मिलेगा, x square d two y upon d x square is equal to x square से इसको मल्टीप्लाई करो तो क्या मिल जाएगा हमें, c one m m minus one into x square से मल्टीप्लाई किया तो ये एक्स के पावर एम बन जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा सी टू एन और ये एन माइनस वन और यहाँ पे क्या बन जाएगा हमारा एक्स के पावर एन, तो ये हमें मिल गया, ठीक है। अब देखो उसके साथ जो माइनस है हमारा DIFFERENTIAL EQUATION में वो क्या है, नाइन एक्स है, d, d y by d x into nine x, ठीक है, तो इसको अपन क्या करेंगे, नाइन एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, इसको अगर मैं नाइन एक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या मिलेगा, nine nine x d y by d x, क्या मिलेगा हमें, किसके इक्वल, देखो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं, c one into nine x, ठीक है, तो सी वन एम, ठीक है, c one m into nine, तो नाइन और एक्स से जब मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये एक्स के पावर एम बन जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स के पावर एम, प्लस यहाँ पे हमें क्या मिलेगा? नाइन, ठीक है, सी टू एन और ये एक्स के पावर एन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो C two into nine n यानी कि नाइन एन सी टू और एक्स के पावर एन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे लिख लिया, तो हमें ये दो वैल्यू मिल गया। अब देखो यहाँ पे अपन देखें तो हमें इन दोनों का माइनस चाहिए था, यानी कि सब्ट्रैक्शन, और प्लस उसमें क्या है ट्वेंटी वन वाई, ठीक है, इसको जीरो के इक्वल प्रूफ करना था। तो यहाँ पे अपन देखें तो इसको मैं इक्वेशन वन बोल देता हूँ, इसको इक्वेशन टू बोल देता हूँ। तो इक्वेशन वन और टू को क्या करो, equation one minus equation two करते हैं, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, देखो इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को माइनस करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड हमारा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है, d two y upon d x square, ठीक है, और फिर क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे minus nine x d y by d x is equal to हमें क्या मिलेगा, देखो एक्स के पावर एम का कोफिशिएंट जो है उसको एक साथ रखो तो ये हो जाएगा एक्स के पावर एम, और यहाँ पे क्या आएगा हमारा, तो दोनों में और क्या कॉमन है हमारा, c one into m, c one into m दोनों में कॉमन है, देखो यहाँ पे, ठीक है, c one m c one m, बचा क्या है यहाँ पे एम माइनस वन, और यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे नाइन बचा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूँ एम माइनस वन और यहाँ पे माइनस नाइन, फिर प्लस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपन क्या कॉमन ले सकते हैं उसी तरह, तो सी टू एन, ठीक है, सी टू एन कॉमन आ जाएगा और x to the power n, तो यहाँ पे लिखो सी टू एन और यहाँ पे x to the power n common आ गया, तो हमारा क्या बचेगा फिर से एन माइनस वन और माइनस नाइन, ठीक है। तो n minus one, n minus one और माइनस नाइन, ठीक है। अब देखो बोथ साइड हमारा क्या ऐड था, तो बोथ साइड हमें ट्वेंटी वन वाई ऐड करना होगा, ठीक है। तो ट्वेंटी वन वाई यहाँ पे ऐड करो, twenty one y left hand side add किया, तो राइट हैंड साइड भी हमें ट्वेंटी वन वाई ऐड करना होगा, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो ये वैल्यू हमारी जो है टोटल, इसकी जो यहाँ पे अपन इसका बात कर रहे हैं, ठीक है, ये जो लेफ्ट हैंड साइड जो टोटल वैल्यू है इसका वैल्यू इन्होंने क्या दे रखा है, तो इसका वैल्यू इन्होंने दे रखा है जीरो के इक्वल, ओके। तो यहाँ पे इसका वैल्यू जीरो रख देते हैं, तो जीरो इज इक्वल टू हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से अपन देखें तो m into c one into यहाँ पे m माइनस टेन हो जाएगा, देखो ये सी वन और m हमारा था ही, और ये हमारा क्या हो जाएगा m माइनस टेन, और उसके साथ मल्टीप्लाई क्या है हमारा x to the power m plus, ठीक है। यहाँ पे क्या हमारा ये सी टू है, ठीक है, तो सी टू यानी कि एन सी टू, तो एन सी टू और ये हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे एन माइनस टेन, ठीक है, तो इसको लिखो एन माइनस टेन और ये हमारा क्या है x to the power n लिखा हुआ है, ठीक है, और प्लस फिर क्या था हमारा यहाँ पे ट्वेंटी वन वाई, ठीक है, तो ये हमारा ट्वेंटी वन वाई यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ रही है जीरो के इक्वल, ऐसा कुछ बोला गया है, ठीक है। अब इसकी वैल्यू जीरो है तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें m और n का वैल्यू बताना है। तो देखो और इसको अपन कैसे लिख सकते थे, तो देखो y को अपन क्या करेंगे, यानी कि इस टोटल टर्म को, यानी कि यहाँ से ट्वेंटी वन वाई अपन क्या लिख सकते थे, तो माइनस ऑफ m, ठीक है, minus of m into c one, ठीक है, या तो माइनस इसको मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा एम सी वन, ठीक है, और अंदर में बन जाएगा टेन माइनस एम, ठीक है, मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस से एक्स की पावर एम, और ये हमारा क्या हो जाएगा plus n C two n minus ten, sorry ten minus n, ठीक है, तो टेन माइनस एन लिखो इसको, टेन माइनस एन और ये x to the power n, ठीक है, ये हमारा हो जाएगा। और यहाँ से अगर अपन y का वैल्यू निकाले तो वो क्या हो जाएगा m C one into ten minus m upon whole divide by twenty one और ये x to the power m plus n C two और यहाँ पे क्या हो जाएगा ten minus n whole divide by twenty one x to the power n, ऐसा मिल जाएगा। अब देखो यहाँ से अपन देखें तो इन्होंने क्या दे रखा है क्वेश्चन में, इसको किसके इक्वल दे रखा है, तो y को दे रखा है c one x to the power m plus c two x to the power n के इक्वल दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये इन्होंने दे रखा है y is equal to c one x to the power m plus c two x to the power n, जहाँ पे c two c c one c two arbitrary constant है और m और n हमारा क्या है इंटीजर है, ठीक है, ये दे रखा है। तो देखो यहाँ से कंपेयर करो तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, x के पावर m का जो कोफिशिएंट है उसको क्या होना पड़ेगा, c1 के इक्वल होना पड़ेगा, ठीक है। तो x के पावर m का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या है, उसको c1 के इक्वल होना पड़ेगा। तो यहाँ से अपन लिखे तो वो हमारा है m times c one into ten minus m upon twenty one, ठीक है। और जो हमारा सी टू का जो कोफिशिएंट है, यानी कि sorry x to the power n का जो कोफिशिएंट है यानी कि सी टू, वो हमारा क्या है n C two, n C two into ten minus n upon twenty one है, ठीक है। यहाँ पे देखो तो इसको सी टू के इक्वल होना पड़ेगा। तो यहाँ से अपन देखें तो ये हमारा यहाँ से सी वन से सी वन कैंसिल, ओके, और ये सी टू से सी टू कैंसिल, तो हमें क्या मिला twenty one is equal to m times ten minus m, और यहाँ से क्या मिला twenty one is equal to n times ten minus n के इक्वल। तो यहाँ से हमारा एक क्वाड्रेटिक बनेगा, देखो इसको क्वाड्रेटिक बनाओ तो ये लिखा हुआ है ten m minus m square is equal to twenty one, या तो इसको लिख सकता हूँ m square minus ten m plus twenty one is equal to zero. Similarly इधर भी वही बनेगा, ठीक है। तो इसको मैं क्या लिख दूंगा डायरेक्टली, यहाँ पे हमारा बन रहा n square minus ten n plus twenty one is equal to zero, ऐसा बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो इसका जो फैक्टर है एम स्क्वायर और माइनस टेन एम को मैं ऐसे लिखूंगा कि इसका जो प्रोडक्ट है वो हमारा ट्वेंटी वन एम स्क्वायर के इक्वल आया, लेकिन सम हमारा माइनस टेन एम ही रहे। तो इसको मैं सेवन माइनस सेवन एम और माइनस थ्री एम लिख सकता हूँ और ये plus twenty one equal to zero. तो फर्स्ट टू से एम कॉमन लो तो एम माइनस सेवन बचा, लास्ट टू से माइनस थ्री कॉमन लो तो एम माइनस सेवन बचा। तो ये बेसिकली एम माइनस सेवन को कॉमन लिया तो अंदर बचा m minus three is equal to zero, यानी कि एम की वैल्यू क्या आ गई, तो एक तो एम आ रहा हमारा सेवन या तो थ्री, ठीक है। और यहाँ से सिमिलरली यही इक्वेशन लिखा हुआ है, सिर्फ वेरिएबल चेंज है, एम के जगह एन, तो यहाँ से भी एन क्या आ जाएगा थ्री या सेवन, ठीक है। अब देखो अगर मेरा कुछ इस फॉर्म में इक्वेशन लिखा हुआ है, ठीक है, इसका मतलब m और n हमारे इक्वल नहीं है, ठीक है, m और n हमारे इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है, m और n हमारे इक्वल नहीं होंगे तभी ये हमारा इस फॉर्म में यानी कि अलग अलग फॉर्म में लिखा होगा, नहीं तो ये हमारा कॉमन आ जाता। अगर m और n हमारे इक्वल होते तो x to the power m या n हमारा कॉमन आ जाता। तो इसका मतलब जो पॉसिबल वैल्यू है तो m जिस समय हमारा सेवन होगा उस समय n को होना पड़ेगा थ्री, ठीक है, और जिस समय हमारा m क्या होगा थ्री होगा उस समय n हमारा क्या होना पड़ेगा सेवन, ताकि x to the power m और x to the power n अलग हो, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल है m और n का, या तो सेवन थ्री या तो थ्री सेवन, तो ये दो वैल्यू हो सकते हैं, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।